पूरे देश में लॉकडाउन के बाद और आज लगभग इस लॉकडाउन में दिल्ली में लगभग ये तीसरा दिन है, सड़कों पर अमूमन उसका असर दिखाई पड़ने लगा है। अब ज़्यादातर सड़कें खाली हैं, आपात सेवाओं के अलावा कोई भी और सड़क पर नहीं दिख रहा है और इस बीच पुलिस भी कड़ी कार्रवाई कर रही है। लेकिन हालात दूसरे इलाकों में कैसे हैं और सबसे ज़्यादा इस लॉकडाउन की मार जिन पर पड़ी है वो ये गरीब मजदूर हैं जो अब पलायन की स्थिति में हैं और वो हालात इस कदर भी बुरे क्योंकि इनके पास अब कहीं जाने के लिए कोई सहूलियत नहीं है। न गाड़ियां हैं क्योंकि पब्लिक ट्रांसपोर्ट बंद है, न काम करने के लिए कोई जगह, न कारोबार, न खाने पीने का ठिकाना। तो ऐसे में आखिर ये जाएं तो जाए कहाँ? और इसीलिए ये अपील सरकार तक भी है कि आखिर इनके बारे में भी सोचा जाए। आप लोग ये बताइए, कहाँ के रहने वाले हैं, क्या करते थे, कहाँ जा रहे हैं?
हम बरेली जा रहे हैं।
हाँ, कहाँ के?
हम गढ़गंगा के रहने वाले हैं। गढ़गंगा।
गढ़गंगा। तो अभी कहाँ जा रहे हैं आप लोग?
गढ़गंगा ही जाने की सोच रहे हैं।
यहाँ यहाँ क्या करते थे?
यहाँ मजदूरी करते थे।
मजदूरी करते।
कहाँ पे?
रेवाड़ी से।
हम तो गुड़गांव में मजदूरी करते थे, जैसे अब घर पे जा रहे हैं यूपी बरेली में।
तो जो आपको पता था कि बंद हो रहा है तो आप समय रहते पहले क्यों नहीं निकल गए यहाँ से?
अरे वो तो बात सही, जैसे हमें ये दो दिन के लिए बंद होने को था, अब एकदम बंद हो गया, डेढ़ महीने।
नहीं, दो दिन के लिए किसने बोला था बंद हो? तो पहले ही पता था कि लंबा बंद हो रहा अभी ये।
इतना पता नहीं था, ये पता है एक दिन के लिए बंद, जैसे एक दिन।
एक दिन के लिए कहा था? एक हफ्ता तो लगभग इकतीस मार्च की तो हर जगह घोषणा होती, समय पे क्यों नहीं निकले आप लोग?
दिन हो गए सर।
पैसा उसा ना आए सर ना।
हाँ?
पैसे उससे ना आए ना।
किराए भाड़े पैसे भी नहीं थे, अब खाना कमरा अपना होता ही चल रहा है।
करते थे उन्हीं लोगों ने कहा कहीं हम जैसे अभी तुम दो दिन के लिए काम बंद हो रहा, जल्दी रुको, तभी हम रुक गए थे, फंस गए थे उधर।
तो अभी जहाँ पर आप लोग रह रहे हैं वहाँ रहने के लिए बंदोबस्त नहीं था, खाना पीना कैसे खा रहे थे?
उधर सब दुकानें बंद है, खाना पीना भी नहीं है।
खाना वाना खाया आप लोगों ने?
अभी नहीं खाया खाना।
हाँ, तीन दिन से खाना नहीं खाया है।
तीन दिन से भूखे हैं। पैरों में छाले पड़ गए, चलते चलते सूझ गए।
तो जहाँ आप रह रहे थे वहाँ कैसे, वहाँ क्या कर रहे थे?
वहाँ भी सरसों काट रहे, शाम को एक टाइम खाना मिला, मिला ना भी मिला।
हाँ?
मजदूर लेटा काटे, लेटा काटे थे।
तो अभी यहाँ से कहाँ जाएंगे आप लोग?
तो आनंद विहार के लिए रास्ता भटक गए, तभी पूछ रहे हैं।
गढ़गंगा पैदल ही जाएंगे यहाँ से?
हाँ, जब सवारी नहीं है, जब सवारी का साधन नहीं है तो पैदल ही जाएंगे।
कहीं पर कोई खाने पीने की व्यवस्था मिली आप लोगों को?
नहीं मिला जी, अभी कुछ नहीं मिला।
हाँ?
पानी तक नहीं मिला
जी,
प्यासे हैं, प्यासे, पानी नहीं मिल रहा।
पानी तक भी नहीं मिला जी।
पानी भी
पानी भी नहीं मिला आप लोगों को। ये मजदूरों का हाल है, तीन दिन से खाया नहीं है, पैरों में छाले पड़े हैं, पीने के लिए पानी नहीं है। गुरुग्राम से चले हैं, गढ़गंगा तक जाना है गाजियाबाद के रास्ते, क्योंकि रास्ता बताने वाला भी कोई नहीं है, सड़कों पर कोई नहीं है। जाहिर है कि जब जिस आपातकाल से देश गुजर रहा है, क्योंकि ये स्वास्थ्य का मामला है, वायरस से बचना है, लेकिन उसके साथ साथ एक ज़रूरत है इन मजदूरों पर ध्यान देने की, क्योंकि इंसान की जान की भी कीमत होती है और वो बहुत कीमती है। अगर इंसान की जान इतनी कीम इतनी बेशकीमती है तो कम से कम सरकारों को कुछ कोशिश करनी चाहिए ताकि जो लोग इससे प्रभावित हो रहे हैं उन्हें बुनियादी सुविधाएं मिल सकें।